नमस्कार, db live छत्तीसगढ़ में आप सभी का स्वागत है। छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूं रेशमा। आइए देखते हैं आज की सुर्खियां। राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री से मिले सीएम bhupesh baghel, Draupadi Murmu को दी बधाई। पीएम मोदी से अलग अलग मुद्दों पर हुई चर्चा। नीति आयोग की बैठक में शामिल हुए सीएम bhupesh baghel, कोयला सहित मुख्य खनिजों की रॉयल्टी दर को संशोधन में किया गया आग्रह। हजारों ग्रामीणों के साथ नक्सलियों की निकली रैली, चौंसठ फीट ऊंचा स्मारक बनाया। तेलंगाना से पहुंचे एक करोड़ की नामी नक्सली। अब खबरें विस्तार से। मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने दिल्ली प्रवास पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। मुलाकात के दौरान मुख्यमंत्री ने द्रौपदी मुर्मू को सर्वोच्च संवैधानिक पद संभालने की बधाई भी दी है।
मुख्यमंत्री bhupesh baghel 5 अगस्त से दिल्ली दौरे पर हैं। यहां पहुंचकर उन्होंने सबसे पहले राष्ट्रपति भवन जाकर नवनिर्वाचित राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने उम्मीद जताई कि नई राष्ट्रपति की अगुवाई में देश आगे बढ़ेगा। बाद में उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात की। अधिकारियों ने इसे सौजन्य मुलाकात बताया है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात के दौरान प्रदेश के कुछ मुद्दों पर बातचीत भी हुई है।
राष्ट्रपति भवन में आयोजित नीति आयोग की बैठक में मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने कोयला सहित मुख्य खनिजों की रॉयल्टी दर में संशोधन का आग्रह किया और कर्मचारियों के हित में नवीन पेंशन योजना में जमा राशि की वापसी की मांग की।
बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नीति आयोग की सातवीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक की अध्यक्षता की। बैठक में पीएम नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल, सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी समेत तमाम अधिकारी मौजूद रहे। इसके साथ ही असम, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश सहित अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री भी मौजूद रहे।
छत्तीसगढ़ और तेलंगाना सरकार द्वारा जिन नक्सलियों को बैकफुट पर बताया जा रहा था, वही तेलंगाना की सीमा पार कर छत्तीसगढ़ में घुस आए हैं। न केवल इन नक्सलियों ने अपने साथियों की याद में चौंसठ फीट ऊंचा स्मारक बना दिया, बल्कि हजारों ग्रामीणों को साथ लेकर विशाल रैली भी निकाल दी।
खास बात यह है कि इस रैली में 50 लाख से 1 करोड़ रुपए तक के इनामी नक्सली शामिल थे। बावजूद इसके पुलिस और इंटेलिजेंस को खबर तक नहीं लगी। दरअसल नक्सलियों ने बस्तर में 3 अगस्त को शहीदी सप्ताह मनाया था। इस दौरान दक्षिण बस्तर के एक गांव में हजारों की संख्या में हथियारबंद नक्सली पहुंचे। उन्होंने ग्रामीणों को एकत्र किया और 8 से 10 किलोमीटर तक रैली निकाल दी। इस दौरान नक्सलियों की चेतना नाट्य मंडली ने बाकायदा नाच गाना किया और नक्सली क्रांति के गीत गाए। बताया जा रहा है कि करीब 12 से 15 साल बाद नक्सलियों ने बस्तर में इतना बड़ा आयोजन किया है।
लगभग 10 घंटे तक नक्सलियों का यह आयोजन चलता रहा। इस दौरान सभा भी हुई। इतने बड़े आयोजन का पता भी तब लगा जब नक्सलियों ने इसके वीडियो और फोटो खुद जारी किए।
छत्तीसगढ़ में कलेक्टर और जनसंपर्क अधिकारी के बीच बड़ा विवाद हो गया है। प्रदेश में ऐसा पहली बार है कि कलेक्टर के प्रचार प्रसार का ही काम करने वाला डिपार्टमेंट ने उनके खिलाफ ही निंदा प्रस्ताव पारित कर दिया है।
छत्तीसगढ़ में एक कलेक्टर और जनसंपर्क अधिकारियों के बीच बड़ा विवाद हो गया है। प्रदेश में ऐसा पहली बार है कि कलेक्टर के प्रचार प्रसार का ही काम देखने वाले डिपार्टमेंट ने उनके खिलाफ ही निंदा प्रस्ताव पारित कर दिया। मामला सरगुजा जिले का है। आरोप है कि कलेक्टर कुंदन कुमार ने अपने जनसंपर्क अधिकारियों को कार्यालय में बुलाकर डांटा। उनमें से एक अधिकारी को एसडीएम कार्यालय में अटैच कर दिया। अब छत्तीसगढ़ जनसंपर्क अधिकारी संघ ने मुख्यमंत्री bhupesh baghel से कलेक्टर पर कार्रवाई करने की मांग की है। छत्तीसगढ़ जनसंपर्क अधिकारी संघ के पदाधिकारियों ने बताया, सरगुजा में जनसंपर्क विभाग के सहायक संचालक दर्शन सिंह सिधार और सूचना सहायक सुखसागर वारे ने उन्हें शिकायत पत्र लिखा है। छत्तीसगढ़ जनसंपर्क अधिकारी संघ ने शनिवार को नवा रायपुर में एक बैठक की। यहां कलेक्टर के खिलाफ निंदा प्रस्ताव पारित किया गया। जनसंपर्क अधिकारी संघ के अध्यक्ष बालमुकुंद तंबोली ने कहा, संघ का प्रतिनिधिमंडल जल्द ही मुख्यमंत्री से भी मिलेगा और उनसे संरक्षण की मांग करेगा। संघ की मांग है कि इस व्यवहार के लिए सरगुजा कलेक्टर के विरुद्ध उचित कार्रवाई की जाए और उन्हें अपने अमर्यादित व्यवहार के लिए खेद व्यक्त करने के निर्देश दिए जाएं। हालांकि इस बीच सरगुजा कलेक्टर ने एक अधिकारी को अटैच करने संबंधी अपने आदेश को निरस्त कर दिया है।
छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले में अलग-अलग स्थानों पर आकाशीय बिजली गिरने से पांच लोगों की मौत हो गई है। मृतकों में 18 साल की एक युवती भी शामिल है। वहीं पेड़ के नीचे खड़ी 23 भेड़ें भी मारी गई हैं। घटना में चरवाहा बाल-बाल बच गया है। बताया गया है कि चांपा क्षेत्र के सिवनी गांव में खेत में काम कर रहे एक ही परिवार के तीन लोग आकाशीय बिजली की चपेट में आ गए हैं। घटना में विजय कुमार राठौर की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि उसकी पत्नी और मां गंभीर रूप से झुलस गए हैं। अकलतरा में भी आकाशीय बिजली गिरने से बुधवा गांव निवासी महेश राम डोंगरे की मौत हो गई है। देवकिरारी गांव में भी श्याम कुमारी यादव और अनिल यादव की भी मौत हो गई है, जबकि एक झुलस गया है। इनके अलावा मुलमुला के चोरभट्टी गांव में दिलीप कुमार की खेत से लौटने के दौरान मौत हो गई है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए db live Chhattisgarh के साथ। नमस्कार।